UPSC का आज हिस्ट्री का ऑप्शनल पेपर जिनका रहा है उनके लिए ये मेरा वीडियो है। इसमें हम सिर्फ एक प्रश्न की चर्चा करने चल रहे हैं, सेकंड प्रश्न की चर्चा करेंगे जो कि नवपाषाण या Neolithic Age के रिप्रेजेंटेशन से जुड़ा हुआ है और इसको एग्जामिन करने के लिए कहा गया है। और इस प्रश्न को बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से अगर आपने नहीं समझा है, बहुत ही डीप में जाकर के नहीं समझा है, तो आपको जनरल मार्किंग होगी। सही मार्किंग के लिए आवश्यक है कि इस आंसर को रिलेट किया जाए। 2022 का जो नोबेल पुरस्कार है जो कि मेडिसिन के क्षेत्र में दिया गया था, उस मेडिसिन के क्षेत्र में इसको लेकर के आया गया था और Pääbo जो थे जिन्होंने रिसर्च कंडक्ट करी थी उन्होंने इसे रेखांकित किया था कि किस तरीके से हम Neolithic Age को या नवपाषाण को एक नए दृष्टिकोण के साथ देख सकते हैं, क्योंकि सामान्यतः ऐसा माना जाता रहा है कि जिस तरीके से Neolithic Age में या नवपाषाण युग में परिवर्तन आए, जिस तरीके से स्थायी बस्तियां आई, सेटलमेंट्स आए, साथ ही साथ जो है पशुपालन शुरू हुआ, पशुओं को डोमेस्टिकेट यानी मेल्स को जो डोमेस्टिकेशन का प्रोसेस आया वो किया गया। आ, साथ ही साथ जो है एक आ, जब स्थायी जीवन शुरू हुआ तो ज़्यादा उनकी आ, जो हंटर गैदरिंग एक सोसाइटी थी आ, उसकी जगह पर एक सामाजिक व्यवस्था उभर करके आई, एक हायरार्की उसमें उभर करके आई। तो ये वो सारी चीज़ें थी जिनको हमें रेखांकित करना था और केवल इस आधार पर कि ये सारी चीजें चली आई, एक बार की इमर्ज हुई नवपाषाण युग में, जिसके चलते ये क्रांतिकारी युग है। इस पर क्वेश्चन उठाया था Pääbo ने और Pääbo ने कुछ आ, आ, अपने रिसर्च पेपर के माध्यम से कुछ चीजों को पॉइंट आउट किया है। उसको अगर आपने रिलेट कर दिया है इस आंसर के साथ तो डेफिनेटली आपको इस क्वेश्चन में बम्पर नंबर मिलेगा। और हम वन बाय वन सारे क्वेश्चन को इसी तरीके से जहां पर भी आवश्यक है कि कितना डीप में जाकर के UPSC प्रश्न करता है और कहीं ना कहीं उसमें एक करंट एस्पेक्ट, कहीं ना कहीं एक नई रिसर्च उससे जुड़ी हुई होती है, अगर आप उसको कंसीडर करते हुए अपने आंसर्स को लिखते हैं तो definitely you can attract more maximum more marks in UPSC mains optional subject, whether you are having the history और एनी सब्जेक्ट। और इस पेपर में भी यही हुआ है और मैंने अपने ग्रुप में इस प्रश्न पर एक लगाया था कि ये प्रश्न जरूर आना चाहिए नवपाषाण से। 2022 में भी मैं ऐसी आशा कर रहा था, लेकिन 2023 में बिल्कुल इस बात की संभावना थी कि ये प्रश्न पूछा जाएगा और ये प्रश्न पूछा गया है। इसमें हमको देखिए जो Neolithic Age की को एक माना जाता रहा है कि रिवोल्यूशनरी पीरियड है। आ, क्यों है? क्योंकि इसमें सिग्निफिकेंट चेंजेस आए हैं, महत्वपूर्ण परिवर्तन आए हैं, एडवांसमेंट हुआ है, टूल्स का सफिस्टिकेशन हुआ है, ज्यादा बेहतर किस्म के टूल जो है यानी उपकरण बनाए गए हैं, वो ये सारी चीजें जिसके चलते इसे माना गया कि ये क्रांतिकारी युग था। क्योंकि और सेटलमेंट हमें मिलता है। अगर हम इंडियन पर्सपेक्टिव की बात करें तो जिस तरीके से बलूचिस्तान के अंतर्गत मेहरगढ़ या भारत के जम्मू कश्मीर, चूंकि अब बलूचिस्तान जो है पाकिस्तान का भाग है। अनडिवाइडेड इंडिया में वो भारत का ही भाग रहा है, भारत सांस्कृतिक रूप से भारत का ही हिस्सा है। और अगर हम भारतीय भूभाग की बात करें तो जम्मू कश्मीर में भी जो है बुर्जहोम में जो नवपाषाणकालीन स्थल मिले हैं और उनके साथ हम रिलेट करके लिखते रहे हैं आंसर को परंपरागत रूप से ट्रेडिशनली। लेकिन यहाँ हमें ये पॉइंट आउट करना है कि Neolithic Age खाली जो टूल्स का सफिस्टिकेशन है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से क्रांतिकारी नहीं है, सेटलमेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से या जो स्थायी बस्तियां बनी हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, एक agriculture का शुरू हो जाना ये इसके पॉइंट ऑफ व्यू से क्रांतिकारी नहीं है, बल्कि ये सारी प्रक्रियाएं तो चली रही थी, महत्वपूर्ण थी। इसके साथ एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात हुई, वो ये हुई कि जो सावेंट पाबो ने अपनी डिस्कवरीज करी हैं उसमें उन्होंने बताया कि जो जीनोम्स थे जिसमें एक्सटिंक्ट ह्यूमनिस जो पाए गए हैं और ह्यूमन एवोल्यूशन को उन्होंने जोड़ा है, और इस रिवोल्यूशन का की जो रिलेशनशिप है उन्होंने डिफरेंट जो ह्यूमन ग्रुप्स हैं उनके साथ जोड़ी है और माना है कि ये लोग पहले किसान थे, पहले खेती करने वाले लोग थे। और पाबो कहते हैं कि जब हम इस ट्रांजिशन को देखते हैं तो agriculture एक खाली सिंगल इवेंट नहीं है कि हम agriculture शुरू हो गया, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल शुरू हो गया जिसके चलते ये पूरा की पूरा टाइम पीरियड रिवोल्यूशनरी हो गया, बल्कि वो कहते हैं कि कहीं ज्यादा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस था। और देखिए प्रश्न में जो टैग है वो एग्जामिन का है, तो एग्जामिन करते वक्त हम चीजों को एलोबरेट करने की कोशिश करते हैं, उससे जुड़े हुए जितने भी डायमेंशंस हैं और उनको हम इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश करते हैं, परखने की कोशिश करते हैं कि जो बात स्टेटमेंट में कही गई है वो कितना फैक्ट्स के करीब है। तो फैक्ट को जांचने परखने का भी नाम जो है एग्जामिनेशन है। तो इसी पॉइंट ऑफ व्यू को अगर हम ध्यान में देखें तो ये कह रहे हैं कि जो डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स थे वो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट के थे, वो आपस में आए, फिर उनके बीच में एक ट्रेडिशनल जो Neolithic हमने एक रिवोल्यूशन का बना रखा है वो सिर्फ एक अचानक या वाइड स्प्रेड चेंज नहीं था, बल्कि उन्होंने ये फाइंडिंग दी है कि जो इंटरब्रीडिंग हुई इन ग्रुप्स के बीच में उसके चलते एक अलग अलग प्रजातियां उभर करके आई। Neolithic ग्रुप ने उसको भी फेस किया, उसका सामना किया और फिर वो सजेस्ट करते हैं कि जब agriculture स्प्रेड हुई तो ये agriculture का जो स्प्रेड होना था वो इन ह्यूमन बीइंग्स के साथ जो कि इंटरब्रीडिंग के जरिए से अस्तित्व में आ रहे थे और उनका भी प्रसार हुआ विश्व के विभिन्न भूभागों में, और साथ ही साथ विचारों का भी भूभाग में अलग अलग विस्तार हुआ। और फिर ये चीज एक और महत्वपूर्ण है कि जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस उन्होंने प्रोवाइड करे हैं कि हमें ये मेंशन करना है कि जो मिडिल ईस्ट को हम मानते रहे हैं कि सबसे ओल्डर जो क्षेत्र हैं agriculture के, कल्टीवेशन के, उसको उन्होंने कहीं ना कहीं एक पैराडिग्म शिफ्ट दिखता है इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि हमको साउथ ईस्ट एशिया में उससे भी पुराने कल्टीवेशन के, हाँ, आर्कियोलॉजिकल सपोर्ट्स मिलते हैं। इस चीज को हमें पॉइंट आउट करना है और इस पॉइंट ऑफ व्यू के साथ अगर हम इस आंसर को लिखेंगे तो ज्यादा जस्टिस कर पाएंगे, ज्यादा अच्छा हमारा आंसर होगा। और अगर आपको मेरा ये analysis अच्छा लगा हो, अगर आपने इस पॉइंट को रेस किया है तो डेफिनेटली आपको इस प्रश्न के अंदर बहुत अच्छे मार्क्स मिलने जा रहे हैं। नेक्स्ट प्रश्न छोटे से वीडियो में फिर मैं लूंगा और पूरे पेपर को छोटे-छोटे यानी एक-एक क्वेश्चन में ही, अ, एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे ताकि आप तक वो सारी चीजें, अ, क्लियर वे में आ सकें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you so much.